अब है क्या यहां पर जिम्मेदारी तय होती दिख रही है या पूरी व्यवस्था?
सरकार काम कर रही है।
यह किसी में दम नहीं था, पूरी व्यवस्था के चलते 121 लोगों की जान गई है। मैं बिना लार लपेट ये सवाल पूछ रहा हूं।
सं, sandeep Chaudhary जी, पहले तो आपको साधुवाद है कि आज ABP NEWS ने जिन संदर्भों पर बात की है, आज तक टेलीविजन चैनल पर इन विषयों पर बात नहीं हुई। बिल्कुल ये आपराधिक लापरवाही से संस्थागत हत्या है जो हमारे हिंदू धर्म के धर्मावलंबी श्रद्धालुओं की हुई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी एक दस्तावेज भेजते हैं आदित्यनाथ जी को, और वो ये कहते हैं कि ये जो दस्तावेज है managing crowd at events and venues of mass gathering, जहां पर बहुत बड़ी संख्या में लोग होंगे, वो चाहे धार्मिक हो, चाहे राजनीतिक हो, चाहे सामाजिक कार्यक्रम हो, उसका प्रबंधन कैसे करना है। उसके बाद एक ट्रेनिंग प्रोग्राम सारे राज्यों के प्रतिनिधियों के साथ गृह मंत्रालय कराता है, वो national institute of disaster management का ट्रेनिंग प्रोग्राम है। हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी अपनी बड़ी लंबी चौड़ी तस्वीर छपवाकर ये गाइडलाइन सारे जिलों के लिए, सारी लोकल अथॉरिटीज के लिए भेजते हैं। वो क्या गाइडलाइन है? सबसे पहली प्राथमिकता है रैपिड वेन्यू असेसमेंट। वहां के जिलाधिकारी को, वहां के सुप्रिंटेंडेंट ऑफ पुलिस को, वहां के डिविजनल कमिश्नर को, अगर लार्ज गैदरिंग है, 10 20 25 हजार की भी गैदरिंग है, तो सबसे पहले आपको रैपिड वेन्यू असेसमेंट करना है। उसके बाद रिस्क एनालिसिस, दोनों रिपोर्ट, ये दस्तावेज तैयार करने हैं। बाकायदा एक फॉर्म का फॉर्मेट दिया प्रधानमंत्री जी ने आदित्यनाथ जी को, और आदित्यनाथ जी ने दोनों ही लोगों ने अपने दायित्वों की इतिश्री कर ली, इसको कचरे के डब्बे में डाल दिया। उस फॉर्म में यह असेसमेंट करना होता है प्रशासनिक अधिकारियों को कि अगर अनुमति दे दी है तो आपको मौके का निरीक्षण करना है, वो आयोजन किस नेचर का है, वहां पर आदमी कितने आने की संभावना है, पुरुष कितने हैं, बच्चे कितने हैं।
ये सब सरकारों का, हर राजनीतिक दल का शगल है क्या?
और
क्या इस बात को आप नजरअंदाज कर सकते हैं अभय दुबे कि ये सारे राजनीतिक शय संरक्षण मिलता है इन बाबाओं को? नरसिम्हा राव के टाइम पे वो चंद्रस्वामी नाम का एक बाबा था, वो याद दिलाने की जरूरत है क्या?
ये बा
हर पार्टी में, हर सरकार में बाबाओं को कहीं ना कहीं संरक्षण मिलता है और वही काम अब हो रहा है।
ये बाबा ने तो बाबा ने हस्ताक्षर करके अनुमति दे दी क्या? अनुमति अगर कलेक्टर ने दी, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ने दी, तो निलंबन क्यों नहीं किया उनका? इतनी गंभीर लापरवाही, क्या बात करते हैं आप? ट्रैफिक मैनेजमेंट प्लान बनाना होता है, इमरजेंसी मेडिकल सर्विसेज वहां एस्टेब्लिश करनी होती है, इमरजेंसी रिस्पांस सेंटर वहां एस्टेब्लिश करना होता है। एक दस्तावेज बता दे, मैं चुनौती देता हूं ये प्रशासनिक अधिकारी उस फॉर्मेट में जिसमें दिशा निर्देश न सिर्फ दिए, ट्रेनिंग प्रोग्राम आयोजित किया जाता है और यह अनिवार्यता है।
आप मुझे बताइए, क्या एक भी मापदंड, जिस आप हॉस्पिटल की बात कर रहे हैं, उस हॉस्पिटल में एक सारे हजारों प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि डॉक्टर तक एक डॉक्टर सिर्फ मौजूद था। एटा लेकर क्यों भागे लोग? सैकड़ों की संख्या में मौत रोकी जा सकती थी। वहां यह तय करना होता है मौका के मुआवना करके, ये तक दिया है।
अभी भी आप मेरे मूल सवाल का जवाब नहीं दे रहे।
एक मिनट
राजनीतिक मजबूरी होती है क्या? अब है, अब है।
Sandeep Chaudhary जी,
हाँ, बात पूरी कीजिए पहले।
ये ये
हाँ,
नहीं नहीं नहीं, मैं ये बता रहा हूं आपको कि वहां पर आपको ये तक दिया गया है इसमें दिशा निर्देशों में कि कितने स्टैम्पीड, कितने धार्मिक आयोजनों में घटनाएं हुई है, ये तक उल्लेखित कर दिया उसमें कि साधु संतों महंतों बाबाओं के।
वो मैंने सुन लिया, वो आपने तफसील से जानकारी दे दी। मेरा सवाल यह है, राजनीतिक मजबूरी होती है क्या? सुनिए ना, राजनीतिक मजबूरी होती है क्या? नाम लेकर मैं बोल रहा हूं, गुरमीत राम रहीम, भ्रष्ट, बलात्कारी भी, हत्यारा भी, और 2001-2 से ये मामले सामने आ रहे थे।
देखिए Sandeep Chaudhary जी, नहीं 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 नहीं, आपकी
आपकी सरकार, आपके मुख्यमंत्री, नाम लेकर बोल रहा हूं, उस वक्त कैप्टन अमरिंदर सिंह मुख्यमंत्री जब हुआ करते थे, जा रहे हैं डेरे पर, डेरा सच्चा सौदा पर, क्योंकि वोट की दरकार थी। हर राजनीतिक दल ये करता आ रहा है।
अच्छा मुझे ये बताइए, मुझे ये बताएं,
इस सवाल को क्यों आप किनारा क्यों कर रहे हैं इस सवाल से?
तो फिर एक काम करिए, एक काम करिए, फिर फिर आदित्यनाथ जी को कह दीजिए कि एक नोटिफिकेशन जारी कर दे कि 10-15 हजार लोगों का आयोजन हम करने में सक्षम नहीं और उत्तर प्रदेश में आयोजन नहीं होंगे। क्या बात करते हैं? अपराध अलग है, अपराध के लिए सजा है, आईपीसी में प्रावधान है, हमारे भारत के संविधान में प्रावधान है, कोई अपराधी वृत्ति का है तो। यह प्रशासनिक गंभीर आपराधिक लापरवाही है 100%। किसी एक व्यक्ति सक्षम नहीं होता संत महंत की वो पचास हजार लाख लोगों के, 2 लाख लोगों के क्राउड को मैनेज कर ले।
तो आप लापरवाही की बात कर रहे हैं, यहां पर अश्विनी शाही कह रहे थे कि नहीं इंतजाम थे।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।